तो वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का सफर समाप्त हो गया है और फाइनली सेमीफाइनल में जगह बनाने वाली चार टीमें सामने आ गई हैं। सबसे पहले भारत ने क्वालिफाई किया, उसके बाद दक्षिण अफ्रीका ने भी सेमीफाइनल में जगह बना ली, फिर ऑस्ट्रेलिया ने भी सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया और उसके बाद न्यूजीलैंड भी चौथी टीम बन गई सेमीफाइनल में पहुंचने वाली। अब पंद्रह नवंबर को भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा। उसके बाद 16 नवंबर को होगा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के बीच वर्ल्ड कप 2023 का दूसरा सेमीफाइनल। अब टॉप चार टीमें सेमीफाइनल में हैं और यहां से शुरू होगी असली परीक्षा टीम्स की, क्योंकि ये नॉकआउट राउंड है और यहां से जो भी टीम हारी वो वर्ल्ड कप से बाहर। अब बड़ा सवाल ये है कि 2019 का वर्ल्ड कप सभी को याद है, महेंद्र सिंह धोनी का वो रनआउट सबको याद है, लाखों करोड़ों भारतीय दिल टूटे वो भी सबके जहन में है। अब सवाल ये है कि क्या रोहित शर्मा की कप्तानी वाली ये भारतीय टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में 2019 में मिली उस हार का बदला ले पाएगी? क्या रोहित शर्मा लेंगे धोनी का बदला? ये बड़ा सवाल होगा, क्योंकि न्यूजीलैंड के अगेंस्ट 15 नवंबर को भारत का सामना होगा, ये मुकाबला खेला जाएगा। क्योंकि लीग स्टेज की अगर हम बात करें तो भारत और न्यूजीलैंड के बीच धर्मशाला में मुकाबला खेला गया था, जिसमें भारत ने जीत दर्ज की थी, लेकिन अब है नॉकआउट राउंड। यहां से एक गलती आपको वर्ल्ड कप से बाहर कर सकती है। दोनों ही टीम्स पूरी तैयारी के साथ यहां पर आएंगी। 2019 में न्यूजीलैंड जो है वो भारत को हराकर फाइनल में पहुंचा था और यहां पर टीम इंडिया अपनी सरजमी पर वर्ल्ड कप खेल रही है। बहुत ही शानदार मुकाबला होने वाला है। दोनों ही टीम्स ज़रूर चाहेंगी कि सेमीफाइनल तक पहुंची हैं तो फाइनल का टिकट भी यहां पर सेव करें और भारतीय टीम पर सबकी निगाहें रहेंगी जो कि इस टूर्नामेंट में अब तक अनबीटन रही है। तो क्या रोहित शर्मा एंड कंपनी इस मुकाबले में यानी कि सेमीफाइनल मुकाबले में उस हार का बदला ले पाएगी? Do let us know in comment section below और अदर स्पोर्ट्स अपडेट्स के लिए आप ऑफकोर्स देखते रहिए NDTV।